दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जो कि शायद आपने सुना तो होगा, हो सकता है आप इससे परेशान भी हों, लेकिन फिर भी संकोच में, शर्म में और हया की वजह से हम लोग अक्सर इसके बारे में बात करने में थोड़ा सा हिचकिचाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानी पेनिस में तनाव नहीं आने की समस्या यानी नामर्दी के बारे में। वैसे क्या आपको पता है कि दुनिया भर में लाखों लोग ऐसे हैं जो कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन से जूझ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद शर्म और संकोच की वजह से, जैसे मैंने आपको बताया, इसके बारे में कोई बात नहीं करता है, ना ही इसका सॉल्यूशन जान पाता है। तो आज की इस वीडियो में हम ईडी यानी इरेक्टाइल डिसफंक्शन के हर एक पहलू को समझने की कोशिश करेंगे और ये समझेंगे कि आखिर इस बड़ी प्रॉब्लम का असल सॉल्यूशन हमें कैसे मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानी नामर्दी होती क्या चीज़ है और ये किस कारण से हमारे अंदर पैदा होती है। दोस्तों, ईडी को अगर हम उस आसान भाषा में, आसान शब्दों में समझना चाहें तो जब किसी इंसान को सेक्स के दौरान या फिर उससे पहले पेनिस में हार्डनेस बनाए रखने में प्रॉब्लम आती है, सॉफ्टनेस आ जाती है, तो उस कंडीशन को हम इरेक्टाइल डिसफंक्शन कहते हैं। रिसर्च बताती है कि दुनिया भर में हर पाँच में से एक मर्द इरेक्टाइल डिसफंक्शन का सामना अपनी लाइफ में कभी ना कभी ज़रूर करता है और जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे ये आंकड़े भी बढ़ते चले जाते हैं। लेकिन ये सोचना कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन सिर्फ बूढ़े लोगों में ही होता है, ये एक गलत धारणा है, क्योंकि यंग लोगों के अंदर भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। वैसे ईडी होता क्यों है, कैसे होता है, ये समझने के लिए हमें पहले ये समझना होगा कि आखिर इरेक्शन कैसे आता है, हार्डनेस कैसे आती है। तो देखिए, जब किसी मर्द को सेक्सुअल एक्साइटमेंट होता है तो ऐसे में उसका ब्रेन जो है उसके जेनिटल्स को सिग्नल भेजता है ताकि वहाँ के जो ब्लड वेसल्स हैं वो रिलैक्स हो सकें, फैल सकें और ज़्यादा खून वहाँ पर बहाव के साथ जाए तेज़ी से और वहाँ पर इरेक्शन हो सके। तो इस तरह से वहाँ पर इरेक्शन हो जाता है खून के बहाव की वजह से। लेकिन कभी-कभी चाहे वो फिजिकल रीजंस हो या फिर साइकोलॉजिकल रीजंस हो, ये प्रोसेस ठीक से काम नहीं करता है और इसकी वजह से इरेक्टाइल डिसफंक्शन का सामना हमें करना पड़ता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ईडी का कोई इलाज नहीं है। सही नॉलेज से और सही ट्रीटमेंट से इस प्रॉब्लम को आप पूरी तरह से ठीक भी कर सकते हैं, बशर्ते आपको पता हो कि किस वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है। हालांकि ये पता लगाना कि किस वजह से प्रॉब्लम हो रही है कोई आसान काम नहीं है और इसीलिए अक्सर इसके लिए आपको क्वालिफाइड डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ सकता है ताकि आपकी जो प्रॉब्लम है वो चेकअप करके आपको बता सके कि किस कारण से आपके अंदर हो रही है, और जब कारण पता लगेगा तभी सही मायनों में इसका इलाज हो पाएगा। तो अगर ईडी के कॉजेज़ की बात करें तो हर किसी का केस अलग होता है, लेकिन कुछ कॉमन ऐसे कारण भी होते हैं जो कि लगभग हर केस में कुछ ना कुछ अपना रोल निभाते हैं।
पहला ऐसा ही कारण होता है दोस्तों फिजिकल कॉज। फिजिकल कॉज जैसे कि कोई अगर आपको दिल की बीमारी है, मान लीजिए हाई ब्लड प्रेशर है, हाई कोलेस्ट्रॉल रहता है, या फिर इस तरह की कोई और दिक्कत है, या फिर डायबिटीज़ किसी को अगर हो गई है, या फिर हार्मोनल इम्बैलेंस किसी को हो गया है जैसे कि टेस्टोस्टेरोन कम है, या फिर कई बार नसों की कमज़ोरी, नर्व वीकनेस, ये सभी ऐसे फिजिकल कॉजेज़ हैं जो कि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इनमें एक ऐसा कॉमन लिंक है जो कि है ब्लड फ्लो का कम हो जाना या फिर ब्लड फ्लो में रुकावट आ जाना। दूसरा कारण है मेंटल हेल्थ, जैसे कि अगर किसी को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहती है, किसी बात की बहुत ज़्यादा टेंशन है, डिप्रेशन है, या फिर अगर कॉन्फिडेंस की कमी है किसी इंसान के अंदर, तो ये सब ऐसे मेंटल इश्यूज़ हैं जो कि आपकी सेक्सुअल हेल्थ पर असर डाल सकते हैं और इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम को पैदा कर सकते हैं। वैसे मेरे एक्सपीरियंस में दोस्तों इरेक्टाइल डिसफंक्शन ज़्यादातर केसेस में मेंटल फैक्टर्स की वजह से ही होता है और फिजिकल फैक्टर्स बहुत ही कम केसेस में रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसलिए जब भी कभी इरेक्टाइल डिसफंक्शन का ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं तो हम फिजिकल कॉजेज़ के साथ साथ कोशिश करते हैं मरीज़ के मेंटल क्लैरिटी को भी परखने की, उसके मेंटल स्टेटस को भी जांचने की, ताकि सही मायनों में हम उसकी जड़ तक पहुंच सकें और उसके, उसको थेरापीज़ देकर या फिर कुछ ऐसी दवाइयाँ देकर जो कि उसके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करें, तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है इरेक्टाइल डिसफंक्शन के केसेस में, मरीज़ों में। तो अब आइए बात करते हैं इरेक्टाइल डिसफंक्शन के ट्रीटमेंट के बारे में कि अगर किसी इंसान को इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो गया है तो उसको ट्रीट करने के लिए हमारे पास कौन-कौन से ऑप्शंस होते हैं। हम सारी बातें डिटेल में जानेंगे, कुछ एलोपैथिक मेडिसिन के बारे में भी जानेंगे और उसके बाद कुछ होम रेमेडीज़ और कुछ आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में भी बात करेंगे जो कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। दोस्तों इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए सबसे कॉमन एलोपैथिक मेडिसिन की अगर बात की जाए तो इनमें शामिल होती हैं पी डी ई फाइव इनहिबिटर्स जैसे कि सिल्डेनाफिल यानी वियाग्रा और टेडालाफिल यानी सियालिस। ये दवाइयाँ ब्लड फ्लो को इरेक्शन के टाइम पे बढ़ा देती हैं, जिससे कि इरेक्शन मेंटेन करने में काफ़ी आसानी होती है। लेकिन याद रखिएगा कि ये दवाइयाँ अपने साथ बहुत सारे सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स भी लाती हैं, इसलिए सिर्फ डॉक्टर की सलाह से ही आपको इनको लेना चाहिए। वैसे मैं पर्सनली लोगों को हमेशा इनसे दूर रहने की ही सलाह देता हूँ, क्योंकि ये सिर्फ आपको वक्ती तौर पर कुछ फ़ायदा दे देती हैं, आ, लेकिन लॉन्ग टर्म में इनका कोई ऐसा परमानेंट फ़ायदा आपको नहीं मिलता है। और कई बार तो मैंने ये भी देखा है कि over the period of time इनकी जो डोज़ है वो धीरे-धीरे बढ़ाते रहनी पड़ती है ताकि इनकी एफिकेसी जो है वो किसी इंसान में लंबे टाइम तक बनी रहे। साथ ही साथ दोस्तों कई बार सिर्फ दवाइयों से ही काम नहीं चलता है, क्योंकि अगर इरेक्टाइल डिसफंक्शन साइकोलॉजिकल रीजंस की वजह से हो रहा है, जैसे कि स्ट्रेस या एंग्जाइटी की वजह से, तो ऐसे में साइकोलॉजिकल काउंसलिंग भी बहुत मददगार साबित होती है। वैसे ये ट्रीटमेंट्स जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये वो हैं जो कि डॉक्टर की निगरानी में आपको लेने होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शुरुआत आप चाहें तो अपने घर से अपने आप भी कर सकते हैं, और शुरुआत के लिए सबसे अच्छे ऑप्शन होता है pelvic floor exercises. Pelvic floor exercises वो होती हैं जो कि आपके पेल्विस यानी जो नाभि से नीचे का हिस्सा होता है, यहाँ पर ब्लड फ्लो को बढ़ाती हैं और यहाँ की जो मसल्स हैं इनको मजबूत बनाने का काम करती हैं।
पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइजेस को कीगल एक्सरसाइज भी कहा जाता है। वैसे तो कई तरह की कीगल एक्सरसाइजेस हैं, लेकिन एक बहुत ही सिंपल सी एक्सरसाइज मैं आपको बता देता हूँ जो आप ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए आप क्या कीजिए, आप ज़मीन पर अपनी पीठ के बल सीधे लेट जाइए और अपने घुटनों को मोड़कर पैर सीधे ज़मीन के ऊपर रख लीजिए। अब इसके बाद आप अपने पेनिस को अपनी बॉडी की तरफ ऊपर की तरफ लाने की कोशिश कीजिए, जोर लगाइए अंदरूनी तौर पे, और फिर पाँच सेकंड तक इसी तरह से आप वेट कीजिए, कॉन्स्ट्रिक्ट करके रखिए और फिर रिलैक्स कीजिए। इस तरह से नौ से दस बार आपको रिपीटेशन करनी है और इसके बाद आपको एक दूसरा स्टेप करना है जिसमें आपको अपने एनएस को अंदर की तरफ सिकोड़ना है। कुछ इस तरह से जैसे कि कोई इंसान जब लेटरिन आती है तो उसको अगर रोकने की कोशिश करेगा तो उस तरह से आपको अपने एनएस को अंदर की तरफ कॉन्स्ट्रिक्ट करना है और फिर अगेन उसी तरह से पाँच सेकंड वेट करना है और फिर रिलैक्स करना है। इससे एनएस के कॉन्स्ट्रिक्शन वाले प्रोसेस को भी आपको लगभग नौ से दस बार रिपीट करना है और उसके बाद रिलैक्स कर लेना है। इसी तरह से और भी कई सारी अलग-अलग कीगल एक्सरसाइजेज हैं जो कि आप ट्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ सब तो आपको नहीं बता सकता हूँ क्योंकि टाइम इतना ज़्यादा नहीं है, वीडियो लंबी नहीं बनानी है, लेकिन अगर आप चाहें तो ऑनलाइन रिसर्च करके यूट्यूब पर देखकर बहुत सारी टेक्निक्स आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं। एक्सरसाइजेस के अलावा कुछ ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स भी हैं जिनकी कमी से इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, जैसे कि vitamin D three, zinc, magnesium, vitamin B three, L arginine और विटामिन ई। तो ऐसे मल्टीविटामिन सप्लीमेंट्स आपको लेने चाहिए जिनमें ये सभी विटामिन्स आपको एक साथ एक ही जगह मिल जाएं, या एक साथ नहीं मिल पाते हैं तो अलग-अलग आप डी थ्री और इन सब के विटामिन्स के सप्लीमेंट्स ले सकते हैं ताकि इनकी कमी आपके अंदर ना हो। खाने पीने की चीज़ों की बात करें तो अखरोट, डार्क चॉकलेट, खजूर, अंजीर, पालक, चुकंदर और तरबूज, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको ज़्यादा खानी चाहिए क्योंकि ये सभी इरेक्टाइल डिसफंक्शन में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की बात करें तो सफ़ेद मूसली और अश्वगंधा, इन दोनों के पाउडर्स को आप बराबर क्वांटिटी में मिलाकर पाँच ग्राम ये चूर्ण सुबह शाम दूध के साथ लीजिए, इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा ईडी में। इसके अलावा आप चाहें तो बादाम और शहद का नुस्खा भी ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए रात को दस बादाम पानी में भिगो दीजिए और सुबह इनका छिलका उतार कर इनको पीस लीजिए और इसमें एक चम्मच शहद मिलाकर इसको दूध के साथ सुबह सुबह आप खाइए। ये भी इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए एक सिंपल लेकिन काफ़ी असरदार नुस्खा है। तो दोस्तों ये हैं कुछ बहुत ही आसान से नुस्खे, कुछ बहुत ही आसान सी टेक्निक्स जिनसे आप घर बैठे अपने आप को इरेक्टाइल डिसफंक्शन के खिलाफ प्रिपेयर कर सकते हैं, इससे काफ़ी हद तक छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया कि अगर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और इन नुस्खों से आपको फ़ायदा उतना नहीं मिल पा रहा है तो ऐसे में आपको प्रोफेशनल गाइडेंस की ज़रूरत भी होती है, आपको सही मार्गदर्शन की ज़रूरत होती है और सही ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। तो आपको उस ऑप्शन को भी हमेशा खुला रखना चाहिए और अगर ज़रूरत पड़े तो डॉक्टर से मिलने में भी आपको संकोच नहीं करना चाहिए। वैसे अगर आप कुछ ऐसे फूड्स के बारे में जानना चाहते हैं जो कि आपके जोश और ताकत को बढ़ा सकते हैं तो इस वीडियो पर क्लिक करके ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत कुछ नई बातें जानने को मिलेंगी। चलिए इसी के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें हेल्दी हमेशा।